हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। तो आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं fifa world cup 2022। अभी हाल में ही सबने देखा होगा, कल परसों इसका हुआ है फाइनल, सबने देखा होगा कि कौन सी टीम जीती है करके। तो इसमें हम पूरा डिटेल पे लाएंगे। अभी हाल में ही ये हुआ है, बहुत साल बाद हुआ है, तो ये इससे तो क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, तो बिल्कुल पढ़ना ना भूलें आप। कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो स्टेट की हो, सेंटर की हो, हर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें मैं पूरा निचोड़ करूँगी, पूरा हर एक टॉपिक पे, हर एक क्वेश्चन पे बात करूँगी, आपको कहीं और से पढ़ने की ज़रूरत ना पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम बात करते हैं, पहले थोड़ा मैं डिस्क्रिप्शन दे देती हूँ इसका fifa world cup 2022 का कि एडिशन कौन सा था, ठीक है। 22वां एडिशन था, ठीक। कतर ने होस्ट किया था। कौन सी कंट्री होस्ट रही पूछ सकते हैं, होस्ट कंट्री कौन सी थी? कतर थी। 32 टीम्स ने पार्टिसिपेट किया था इसमें, 32 टीम्स आई थी अलग अलग कंट्रीज से, ठीक है। 64 मैच खेले गए। ऑफिशियल मैस्कोट था लाइव, ठीक। और इसमें एक अलग टाइप की फुटबॉल यूज़ की जाती है जिनको एक पर्टिकुलर नाम दिया जाता है। तो जो फुटबॉल यूज़ की गई थी वो थी अल रिहाला, लेकिन अल रिहाला अपनी सेमीफाइनल और फाइनल मैच में नहीं यूज़ की गई। सेमीफाइनल और फाइनल मैच में यूज़ की गई थी अल हिल्म, ठीक। बट बाकी मैचेस जो हुए उसमें अल रिहला यूज़ की गई थी। अल रिहला का फुल फॉर्म क्या है या फिर इसका मीनिंग क्या है? अल रिहला का मीनिंग है जर्नी, ठीक है। तो ये आ, उसमें यूज़ नहीं की गई थी, सेमीफाइनल और फाइनल मैच में नहीं यूज़ की गई थी, उसमें यूज़ की गई थी अल हिल्म, ठीक है। और इसमें कितना प्राइस मनी दिया जाता है? 38 मिलियन यूरोज दिया जाता है, ठीक है। अगर हम आईएनआर की में बात करें तो 344 करोड़ हुए, ठीक। तो देखो ऐसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, इनमें से कोई भी पूछ सकते हैं, एडिशन पूछ सकते हैं, होस्ट कंट्री पूछ सकते हैं, कितनी टीम्स ने पार्टिसिपेट किया, कितने मैचेस खेले गए, क्या ऑफिशियल मैस्कोट था, कौन सी फुटबॉल यूज़ की गई और कौन सी सेमीफाइनल और फाइनल में यूज़ की गई, कितना प्राइस मनी है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप चाहे तो नोट डाउन कर लीजिए या फिर कहीं पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन ईयर पे। तो क्वेश्चन है, देखते हैं, which team has won the 22nd edition of FIFA World Cup on 18th December 2022। 18 दिसंबर 2022 को इसका फाइनल हुआ फीफा का। फीफा की फुल फॉर्म हम देखेंगे federation international de football association, ठीक है, जिसका 22वां एडिशन था इस बार। कौन सी टीम जीती है? अर्जेंटीना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे तो आएगा ही आएगा कि कौन सी टीम जीती है, ठीक है। तो अर्जेंटीना जीती, अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराया, ठीक है। पूछ सकते हैं किसको हराया? फ्रांस को हराया।
अर्जेंटीना ने ये मैच थर्ड बार जीत लिया, ठीक है। ये जो ट्रॉफी है वर्ल्ड कप ट्रॉफी है, थर्ड टाइम जीत ली, टू टाइम ऑलरेडी जीत चुकी है पहले भी, इस बार जो ट्रॉफी जीती वो है थर्ड वर्ल्ड कप ट्रॉफी इसकी अर्जेंटीना की, ठीक। अगर हम फीफा के बारे में बात करें तो हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड जुरीच में, प्रेसिडेंट है गियानी इन्फेंटिनो, सेक्रेटरी जनरल है इनके फातिमा सांबा दियोफ समोरा जी, और फाउंड हुई थी 21 मई 1904 में, ठीक। नेक्स्ट है who won the golden ball award at the 2022 FIFA World Cup. अब ये गोल्डन बॉल पुरस्कार होता क्या है? सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को दिया जाता है ये, ठीक है। तो पूछ रखा है 2022 में विश्व कप में गोल्डन बॉल पुरस्कार किसने जीता, सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी किसने जीता? लियोनेल मेसी ने, ठीक है। अब ये कहाँ के थे देखते हैं, ये अर्जेंटीना के कैप्टन रहे हैं लियोनेल मेसी। इन्होंने golden ball 2022 FIFA world cup जीता। ये दिया जाता है बेस्ट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए, ठीक है। और ये पहले प्लेयर ऐसे बन गए जिन्होंने ये अवार्ड दो बार जीता है। ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ऐसा हिस्ट्री में कौन सा पहला प्लेयर है जिन्होंने दो बार गोल्डन बॉल अवार्ड जीत लिया है? लियोनेल मेसी हैं जो कि अर्जेंटीना के कैप्टन हैं, ठीक है। गोल्डन बॉल उस खिलाड़ी को भेंट दी जाती है जिसने समग्र रूप से सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है, ठीक। अब हम थोड़ा देखते हैं, थोड़ा प्रीवियस भी देखेंगे, ठीक है, धीरे धीरे प्रीवियस भी देखेंगे क्योंकि क्वेश्चन प्रीवियस से भी आ सकता है। FIFA World Cup golden ball Italy player Paolo Rossi, ठीक है, फर्स्ट टाइम इन्होंने रिसीव किया था 1982 में, golden ball award first time इन्होंने ही रिसीव किया था, ठीक है, 1982 में, जो कि इटली के प्लेयर हैं पाओलो रॉसी। और उसी साल इन्होंने गोल्डन बूट अवार्ड भी रिसीव किया। गोल्डन बूट क्यों मिलता है वो हम आगे बताते हैं। अब देखिए who won the golden boot award. Boot, boots सुना होगा आपने, जिसको शूज़ भी बोलते हैं, ठीक है। तो गोल्डन शू अवार्ड ये किसको मिलता है? टॉप स्कोरर को, ठीक। तो इस बार 2022 में फीफा वर्ल्ड कप में गोल्डन बूट अवार्ड या फिर गोल्डन शू अवार्ड सर्वोच्च स्कोरर किसने जीता है? क्लियन एम्बापे ने, ठीक है, केलन एम्बापे ने। ये कहाँ के हैं? ये फ्रांस टीम के प्लेयर हैं केलन एम्बापे, ठीक है। विथ एट गोल, आठ गोल के साथ इन्होंने गोल्डन बूट अवार्ड जीत लिया है 2022 फीफा वर्ल्ड कप में, ठीक है। गोल्डन बूट उसको दिया जाता है जिसने सबसे ज़्यादा गोल किए होते हैं कंपटीशन के दौरान, ठीक है। नेक्स्ट है who won the golden glove award at the 2022 FIFA World Cup. Best goalkeeper, best goalkeeper को क्या बोलते हैं? Golden glove award. इस बार 2022 फीफा विश्व कप में गोल्डन ग्लोव अवार्ड किसने जीता? सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड किसको मिला है? एमी मार्टिनेज, ठीक, एमी मार्टिनेज को।
अर्जेंट टीम के प्लेयर हैं एमी मार्टिनेज, इन्होंने गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीत लिया 2022 फीफा वर्ल्ड कप का। तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड किसको मिलता है? जो बेस्ट गोलकीपर रहता है टूर्नामेंट के दौरान, ठीक। नेक्स्ट है who won the young player award at the 2022 FIFA World Cup. 2022 फीफा विश्व कप में युवा खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? एंजो फर्नांडिस ने। यंग प्लेयर अवार्ड जीता है इन्होंने 2022 fifa world cup में यंग प्लेयर अवार्ड मिला है एंजो फर्नांडिस को, ठीक है। अर्जेंटीना के टीम प्लेयर हैं एंजो फर्नांडिस, इनको यंग प्लेयर अवार्ड मिला है, ठीक। नेक्स्ट है which team won the fair play award at the 2022 FIFA World Cup. 2022 FIFA विश्व कप में किस टीम ने फेयर प्ले अवार्ड जीता है? फेयर प्ले, जिसने फेयर खेला हो, फेयर प्ले अवार्ड किस टीम ने जीता है? फ्रांस टीम ने, ठीक। थोड़े अदर अवार्ड्स के बारे में एक बार हम देख लेते हैं, थोड़ा नज़र मार लेते हैं। सिल्वर बूट अवार्ड मिला है लियोनेल मेसी को, ठीक है, जो कि अर्जेंटीना को बिलोंग करते हैं, ठीक, अर्जेंटीना के प्लेयर है। Bronze boot award Olivier Giroud को मिला है, जो कि फ्रांस के प्लेयर हैं। सिल्वर बॉल अवार्ड, ये बूट है, ये बॉल है, ठीक है। Silver ball award Kylian Mbappe को मिला है, जो कि फ्रांस के प्लेयर हैं। आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर कहीं पे नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट है FIFA World Cup was hosted by which country. अभी स्टार्टिंग में बताया मैंने कि फीफा विश्व कप 2022 की मेजबानी किस देश ने की थी। अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो आप यहाँ पे टिक कर लेंगे कतर ने, ठीक। तो थोड़ा पहले का देखते हैं, इस बार का बाईसवां एडिशन था, ठीक। इक्कीसवां एडिशन 2018 में हुआ था, रसिया ने होस्ट किया था। अब इसका जब इस बार बाईसवां हो गया तो इससे आगे का तेईसवां एडिशन होगा 2026 में, ठीक है, हर चार साल में होता है। तो होस्ट करेगा United State, Mexico and Canada, ठीक है। सबसे पहले फर्स्ट वर्ल्ड कप जो हुआ था 1930 में मॉन्टे में हुआ था, उरुग्वे में, ठीक है। नेक्स्ट है which one of the following is the official mascot of FIFA World Cup 2022। इसका भी आंसर आप खुद बता देंगे अगर आपने स्टार्टिंग का इंट्रो सुना होगा कि फीफा विश्व कप 2022 का आधिकारिक शुभंकर क्या है, ठीक है, लाइव है। नेक्स्ट है which one of the following is the slogan या फिर मोटो कह सकते हैं of the FIFA World Cup 2022। निम्नलिखित में से कौन सा फीफा विश्व कप 2022 का नारा आदर्श वाक्य है, ठीक है। नाउ इज ऑल, अब सब है, अब सब है, नाउ इज ऑल, ये इस बार का मोटो था या फिर आप स्लोगन कह सकते हैं।
नेक्स्ट है who unveil the FIFA World Cup 2022 trophy in Qatar during the final match of the FIFA World Cup 18 December 2022। अभी 18 दिसंबर 2022 को फीफा विश्व कप का फाइनल मैच हुआ, तो उस दौरान कतर में फीफा विश्व कप 2022 ट्रॉफी का अनावरण किसने किया? ठीक है, पिक्चर से हर कोई जानता है इनको, तो दीपिका पादुकोण ने किया, ठीक है, फाइनल्स में। नेक्स्ट है how many team participated in FIFA World Cup 2022 organise in Qatar. Qatar में आयोजित फीफा विश्व कप 2022 में कितनी टीमों ने भाग लिया? अब हम बार बार कतर कह रहे हैं, अब तो आपका याद रहेगा ना कि होस्ट कंट्री कौन सी रही, कतर। ठीक है, कितनी टीमों ने भाग लिया था? इंट्रोडक्शन में मैंने बताया था 32 टीम्स ने भाग लिया था। ठीक, नेक्स्ट है in which of the following stadium was the final match of FIFA World Cup 2022 held. निम्नलिखित में से किस स्टेडियम में फीफा विश्व कप 2022 का फाइनल मैच आयोजित किया गया था? ठीक है, कतर में तो हुआ था, लेकिन कौन सा स्टेडियम था? क्वेश्चन ऐसे भी पूछे जा सकते हैं। लुजैल स्टेडियम था। ठीक, नेक्स्ट है what is the name of official match ball used at 2022 FIFA World Cup final in Qatar. ठीक है, मैंने बताया था इंट्रोडक्शन में कि कतर में 2022 फीफा विश्व कप में फाइनल में उपयोग की जाने वाली आधिकारिक मैच बॉल का नाम क्या है? ठीक है, तो अल हिल में जो फाइनल में यूज की गई थी फुटबॉल। ठीक, नेक्स्ट है where is the FIFA World Cup 2026 be held. FIFA विश्व कप 2026 कहाँ आयोजित किया जाएगा? US, Canada and Mexico, United State, Canada and Mexico में। ठीक, 2026 होगा जो अब नेक्स्ट होगा फीफा वर्ल्ड कप, जो कि ट्वेंटी थर्ड एडिशन होगा। ठीक है, उसको होस्ट करने वाला है Canada, Mexico and United State. Next है which country hosted 2018 FIFA World Cup. थोड़ा हम प्रीवियस भी देखेंगे, देखो 2022 भी देख रहे हैं, नेक्स्ट आएगा 2026 वो भी देखेंगे, इससे प्रीवियस 2018 का भी देखेंगे। किस देश ने 2018 फीफा विश्व कप की मेजबानी की है? ठीक है, की थी, पहले की थी रशिया ने। ठीक है, रशिया ने मेजबानी की थी। थोड़ा देखते हैं 2018 का ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन था, रशिया ने इसको होस्ट किया था। विनिंग कंट्री थी फ्रांस, जिसने क्रोएशिया को हराया था। ठीक है, ऑफिशियल मैस्कोट था जाम्बे वेका। ठीक है, ऑफिशियल सॉन्ग था लिव it up. ठीक है, तो इंग्लैंड के जो खिलाड़ी थे हैरी केन, उन्होंने गोल्डन बूट अवार्ड जीता था। क्रोएशिया के खिलाड़ी थे लुका मॉड्रिक, इन्होंने गोल्डन बॉल जीता था। ठीक है, फ्रांस के कैलियन मपाबे थे, उन्होंने यंग प्लेयर अवार्ड जीता था। ठीक, नेक्स्ट है football world cup is organise after gap of how many years. अभी मैंने बताया फुटबॉल विश्व कप कितने वर्षों के अंतराल में आयोजित किया जाता है। ठीक है, हर चार साल के अंतराल में किया जाता है। Which country has won the most FIFA World Cup. किस देश ने सबसे अधिक फीफा विश्व कप जीते हैं? ब्राजील ने।
ठीक है, थोड़ा हम देखते हैं। सबसे ऊपर ब्राज़ील है जिसने पांच बार जीता है, फिर जर्मनी है चार टाइटल लेकर आई अपने नाम, मतलब चार बार जीती। फिर इटली है चार बार, अर्जेंटीना दो बार, इस बार जीत गई एक तो, फिर है फ्रांस दो बार। ठीक, ये टॉप फाइव कंट्रीज हैं जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट है where and when was the first World Cup held. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब हम विश्व कप की बात कर रहे हैं, फुटबॉल विश्व कप की बात कर रहे हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि सबसे पहला कहाँ और कब आयोजित किया गया था। मोंटेवीडियो में 1930 में आयोजित किया गया था। Next, in which year was the FIFA World Cup not held. FIFA विश्व कप किस वर्ष आयोजित नहीं किया गया था? ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के कारण उस टाइम पे नहीं आयोजित किया गया था 1942 एंड 1946 में। ठीक है, तो फीफा वर्ल्ड कप स्टार्टेड 1930 में तो स्टार्ट हो गया था, जो कि हर चार साल में होता है, लेकिन 1942 एंड 1946 में नहीं हुआ था due to second world war. ठीक, नेक्स्ट है name the score player who score the most goal in the entire FIFA World Cup history till date. इस बार का नहीं पूछ रहे हैं, ये कह रहे हैं कि उस फुटबॉल खिलाड़ी का नाम बताया जिसने आज तक टिल 2022 तक पूरे फीफा विश्व कप में इतिहास में सबसे अधिक गोल किए हैं। ठीक है, मिरोस्लाव क्लोज ने। ठीक, ये जर्मनी के प्लेयर हैं, जर्मन प्लेयर हैं, इन्होंने 16 बार स्कोर किया है। फिर उसके बाद रोनाल्डो है 15 टाइम, फिर है गर्ड मुलर जो कि 14 टाइम है। ठीक, नेक्स्ट है who has become the first female to referee a man FIFA World Cup match. पुरुषों के फीफा विश्व कप मैच में रेफरी करने वाली पहली महिला कौन बनी है? स्टेफन फ्रैपार्ट। ठीक है, ये पहली महिला है जो कि पुरुषों के फीफा विश्व कप में रेफरी बनी है। ठीक, उन्होंने फीफा विश्व कप 2022 में जर्मनी और कोस्टा रिका के बीच खेले जाने वाले मैच की अधिकारिता की थी। ठीक है, तो यहाँ तक के फीफा वर्ल्ड कप से रिलेटेड सारे क्वेश्चन हैं। उम्मीद करती हूँ आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। और पूरा निचोड़ मैंने एक ही वीडियो में दे दिया है आपको, कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो ठीक है, तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।